एवरीवन गाइस, आज हम बनाएंगे पनीर की रेसिपी। आपने कभी ना तो ऐसे बनाई होगी ना टेस्ट खाया होगा, तो एक बार अगर इसको बना लिया ना तो बहुत सबको आप बना के ये खिलाओगे। बहुत बढ़िया रेसिपी है, एक बार जरूर ना। तो इसमें कुछ काटने की झंझट है, सिंपल सी रेसिपी है, बहुत जल्दी बनेगी। तो देखिए एक कढ़ाई में हमने ऑयल ले लिया, ऑयल को अच्छे से गर्म कर लीजिए। आप जो भी ऑयल यूज करते हो वो यूज कीजिए, अगर हो सके तो अगर सरसों का ऑयल यूज करते हो उसमें बनाइए तो और अच्छा टेस्ट आएगा। तो देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो गया। इस पनीर को, आधा किलो पनीर थी, इसमें मैंने घर में ही फाड़ी इस पनीर को बनाया है और बस इसको अच्छे से रोस्ट करना है। तो बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे, नॉर्मल करेंगे। आप चाहो तो और भी ज़्यादा रोस्ट कर सकते हो, मतलब फ्राई करना है इसको अच्छे से। तो डीप फ्राई ही कर रहे हैं इसको। और देखिए हमारी ये पनीर का हो गया। अब इसी में हम डाल देंगे कुछ प्याज। तो हमने क्या किया, चार पांच प्याज ले लिए, जितनी क्वांटिटी में आपको सब्जी बनानी है उस हिसाब से ले लीजिए। और देखिए ये हम टमाटर, ये हम चार टमाटर के लगभग लेंगे और तीन चार हरी मिर्च और ये लेंगे दस पंद्रह लहसुन की कलियां और हम थोड़ा सा अदरक, दो इंच अदरक, इतना ये जो सारी चीज़ें इसको हम डाल देंगे इसी ऑयल में। तो देखिए हमारी पनीर हो चुकी है अच्छे से रोस्ट, इसको हम रख देंगे पानी में। तो एक बाउल में पानी लीजिए, उसमें या तो कट करके रख दीजिए या फिर ऐसे ही रख दीजिए। तो देखिए और बाकी जो हमने टमाटर और प्याज ये मिर्ची वगैरह जो डाली है, इनको ऑयल में अच्छे से फ्राई कर लीजिए। तो इससे ना बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। अब कहोगे इतना सारा ऑयली ऑयली, तो कभी-कभी ना टेस्ट के लिए आप खा लीजिए, फिर थोड़ा सा वर्कआउट कर लीजिए जो ऑयल नहीं खाते हैं। लेकिन इस रेसिपी को बना के ज़रूर खाना और इतनी ही पसंद आएगी, मैं बता रही हूँ सारी पनीर की रेसिपी आप भूल जाओगे। तो देखिए इसको हमने निकाल लिया है, अब ये फ्राई हो चुकी है, ये तब तक ठंडे होंगे। इसी में हम डाल देंगे थोड़े से काजू। तो काजू की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से, जैसे एक डेढ़ मुट्ठी के लगभग मैंने अभी काजू डाल दिए, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। काजू डालने से ना टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप इसमें बादाम भी डाल सकते हैं, आप चाहो तो थोड़ा सा इसमें अगर ये नहीं डालना तो पीनट्स भी डाल सकते हो, लेकिन डालिए कुछ भी, थोड़ा सा मिक्स करके डालिए। और देखिए उसी ऑयल में थोड़ा सा ऑयल बचाया, उसी में हमने तेज़ पत्ता और दालचीनी, दो तेज़ पत्ता डाल दिए और दालचीनी डाल दी। इससे ना मसाले, खड़े मसालों का टेस्ट ही अलग आता है। आप चाहो तो बाद में इसको हटा भी सकते हैं, जब इसका फ्लेवर इसमें चढ़ जाएगा ना तो सब्जी बन जाए तो हटा दीजिए। इसमें अब हम डालेंगे कुछ, देखिए हमने डाल दी कश्मीरी मिर्च पाउडर एक चम्मच और दो चम्मच हमने डाल दिए धनिया और थोड़ा सा आधी चम्मच हल्दी पाउडर। और उसी के साथ हमने जो पेस्ट बना के रखा है ना, प्याज टमाटर लहसुन अदरक और ये काजू, सारा का पेस्ट इसी में डाल देना तुरंत ही, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, अभी ये सारा सब एक साथ भुन जाएगा। और जार में थोड़ा सा बचा था तो उसमें मैंने पानी डाल के और सब इसमें पलट दिया। अब ये देखिए इसको हम क्या करेंगे, अब ऐसे करोगे ना तो ये फटकेगी, तो ये पूरी गैस गंदी कर देगी। तो इसको हम ढक के पकने देंगे, जिससे कि ये अच्छे से मसाले हमारे सब अच्छे से मिक्स हो जाएं और अच्छे से पक जाएं। तो इसको ढक ढक के बीच बीच में हम चलाते हुए पकाएंगे। तो देखिए ये बहुत ज़्यादा उछलती है तो हाथ चलने का रहता है, तो आप ढक के ज़रूर पकाइए। तो देखिए ये हो चुकी है हमारी, देखिए ऑयल भी छोड़ दिया हल्का हल्का और इसका ना पानी जितना भी था वो सूख गया। तो ये हमारा मसाला तैयार हो चुका है। अब इसमें हमने क्या किया, गर्म पानी थोड़ा सा लिया, उसमें ढक्कन में डाल के डाल दिया, क्योंकि ऊपर भी उसकी मसाला पहुंच गया था ना, तो उसको हम डाल देंगे। अब देखिए ये हमारी रेसिपी ना ऑलमोस्ट काफ़ी तैयार हो चुकी है। इसमें डाल देंगे हम किचन किंग मसाला हो तो किचन किंग मसाला और थोड़ा सा डाल दिए, अगर मीट मसाला रखा हो ना तो वो डाल दीजिए, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और नहीं भी हो तो कोई बात नहीं, गरम मसाला भी आप ऐड कर सकते हो, किचन किंग मसाला भी ऐड कर सकते हो। और देखिए जो हमारी पनीर थी उसको हमने ऐसे कट करके वो पानी में रख दी थी, तुरंत पानी में हमने कट करके पानी में रख दी, जिससे ना बहुत अच्छा आएगा। आप डायरेक्ट भी ऐसे ही रख दीजिए, बाद में भी कट कर सकते हैं। आप कहोगे ये इसमें क्या मज़ा आएगा, जब आप इसको बनाओगे ना तब आपको समझ में आएगा, इसका बहुत मज़ा आएगा। ऐसे फ्राई करके फिर उसमें पानी में डाल के बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और देखिए इसी में हमने डाल दिया थोड़ा सा नमक, नमक टेस्ट के हिसाब से आप डाल दीजिए। मैं नमक पहले नहीं डाला था, बाद में ही ऐड किया, जिससे कि हमें पता चल जाए कितनी ग्रेवी हमारी रहेगी। अब देखिए इसने ऑयल भी छोड़ दिया और इसमें हम डाल देंगे कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी तो सब्जी की जान बढ़ा देती है, तो आप सब्जी में ज़रूर डालिए अगर कस्तूरी मेथी रखिए तो। ये सूखी मेथी है, इसको हमने डाल दिया और इसको अब हम कर देंगे ढक के पकने के लिए थोड़ी सी, जिससे कि सब मसाले हमारे अच्छे से मिक्स हो जाएं और ग्रेवी भी हमारी नॉर्मल हो जाए। ये देखिए हमारी ये सब्जी रेडी हो चुकी है। इसको रोटी, राइस, पराठा, नान किसी के भी साथ खाइए, बहुत अच्छी रेसिपी आप ज़रूर बना के देखिए। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब ना किए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए, सबको शेयर कीजिए, ये रेसिपी सबको बहुत पसंद आएगी।